हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 3.6 का Question number 2। तो Question number 2 क्या है, what is the HCF of two consecutive. पहला पार्ट क्या है नंबर्स, दूसरा क्या है इवन नंबर्स, तीसरा क्या है ऑड नंबर्स। यानी हमें एचसीएफ फाइंड आउट करना है टू कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स का और टू कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर्स का और टू कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स का। कॉन्जिक्यूटिव का मतलब लगातार होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे ए वाले पार्ट से स्टार्ट करते हैं, सॉल्यूशन कर लेते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स क्या होते हैं हमारे, 1 2 3 4 5 6, इस तरह से होंगे ये हमारे नंबर। अब यहाँ पे कह रहा है कि टू कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स का हमें लेना है, तो टू कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स का मतलब दो लगातार नंबर लेना है। जैसे हम यहाँ पे 5 और 6 अगर ले लेते हैं तो इसका एचसीएफ क्या आएगा हमारा, तो यहाँ पे देखो 5 का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होगा, 5 हमारा प्राइम नंबर है तो यहाँ पे ये 5 होगा, और 6 का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या है, 6 हमारा 2 और 3। अब यहाँ पे देखो इन दोनों में कोई भी नंबर कॉमन नहीं है, सिर्फ एक नंबर जो है वो हमेशा कॉमन होता है, उसको लिखते नहीं, और वो क्या है 1, क्योंकि यहाँ पे भी 1 होगा और यहाँ पे भी 1 होगा। इस 1 को लिखते नहीं है लेकिन ये हमेशा कॉमन रहता है। इस 1 के अलावा कोई भी नंबर कॉमन नहीं है, तो इसका मतलब एचसीएफ क्या हो जाएगा हमारा 5, 6 का 1। इस तरह से अगर हम थोड़ा बड़ा नंबर ले लेते हैं, पहला ले लेते हैं 15, दूसरा ले लेते हैं 16। 15 का हमारा प्राइम फैक्टराइजेशन क्या हो जाएगा 3 इंटू फाइव, और 16 का क्या हो जाएगा हमारा 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2, यहाँ पे 2 टू ज़ा 4, 4 टू ज़ा 8, 8 टू ज़ा 16, तो यहाँ पे 16 हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो इन दोनों में कोई भी नंबर कॉमन नहीं है। अब जब कोई भी नंबर कॉमन नहीं है तो क्या कॉमन होता है, 1 कॉमन होता है। तो यहाँ पे एचसीएफ क्या हो जाएगा हमारा, HCF of 15, 16 is equals to 1। तो यहाँ पे हम दो एग्जाम्पल से ऑब्जर्व कर सकते हैं कि दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स का एचसीएफ जो है वो 1 आ रहा है। तो इसी को हम आंसर में लिखेंगे। आंसर हमारा क्या हो जाएगा, HCF of two consecutive numbers is 1। तो यहाँ पे 1 हो गया। अब यहाँ पे बी वाला पार्ट क्या कहता है, इवन नंबर्स। तो यहाँ पे बी वाला पार्ट लिख लेते हैं, इवन नंबर्स। अब यहाँ पे टू कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर्स का हमें एचसीएफ फाइंड आउट करना है। इवन नंबर्स हमारे क्या होते हैं, 2, 4, 6, 8, 10, इस तरह से 12, 14, 16, ये हमारे सारे जो हैं वो क्या हैं, इवन नंबर्स हैं। अब यहाँ पे भी हमें दो लगातार नंबर अगर उठा लें तो उनका एचसीएफ क्या होगा, एग्जाम्पल के लिए हम 6 और 8 को उठा लेते हैं। अगर सिर्फ कंसेक्यूटिव नंबर की बात कर रहा है तो ये क्या होता है 6, 7, 8, लेकिन अगर टू इवन कंसेक्यूटिव की बात करेगा तो इस सेवन, इस 7 को हम नहीं लेंगे क्योंकि ये हमारा इवन नंबर नहीं है।
तो इसीलिए हम यहाँ पे सिक्स और एट को लेंगे। अब यहाँ पे सिक्स का हमारा प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होगा, टू कॉमा थ्री। एट का हमारा प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होगा, two comma two comma two. अब यहाँ पे कॉमन हमें क्या मिल रहा है, टू, तो एक पेयर मिल गया। तो एच सी एफ हमें क्या मिल जाएगा, सिक्स कॉमा एट का टू। ठीक है, इस तरह से थोड़ा अगर हम बड़ा नंबर ले लेते हैं, यहाँ पे फोर्टीन और सिक्सटीन को अगर ले लेते हैं तो यहाँ पे फोर्टीन का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या हो जाएगा हमारा, टू इंटू सेवन, और यहाँ पे सिक्सटीन का क्या हो जाएगा, टू इंटू टू, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि एक ही पेयर बन रहा है टू का, तो एच सी एफ हमारा क्या हो जाएगा, H C F is equals to H C F of fourteen comma sixteen is equals to two. तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि अगर हमने टू कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर्स लिए तो एच सी एफ हमें क्या मिल रहा है, टू मिल रहा है। तो यहाँ पे हम आंसर में वही चीज़ लिखेंगे, H C F of two consecutive even numbers is two, तो यहाँ पे टू मिल जाएगा। तो अब हम यहाँ पे सी वाला पार्ट देख लेते हैं। तो सी वाला पार्ट को हम यहाँ पे लिख लेते हैं ऑड नंबर्स, ऑड नंबर्स। अब एक चीज़ देखो, ऑड नंबर्स हमारे क्या होते हैं, जो टू से डिविजिबल ना हो, one comma three comma five comma seven comma nine comma eleven comma thirteen comma fifteen, ये सारे हमारे ऑड नंबर्स होंगे। अब यहाँ पे हम अगर कोई भी दो नंबर्स उठा लें कंजिक्यूटिव, दो कंजिक्यूटिव नंबर्स उठा लें, जैसे हमने यहाँ पे फाइव और सेवन को अगर ले लिया तो फाइव का हमारा प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होगा, फाइव आएगा। सेवन का हमारा प्राइम फैक्टराइजेशन क्या आएगा, सेवन आएगा। तो यहाँ पे तो हमें कोई भी चीज़ कॉमन नहीं मिल रही है, तो जहाँ पर अगर कुछ भी कॉमन ना हो तो वहाँ पर क्या कॉमन मिल जाता है हमें, वन, क्योंकि वन हमेशा रहता है। तो एच सी एफ हमारा फाइव और सेवन का क्या हो जाएगा, वन आ जाएगा। इसी तरह से अगर हम थोड़ा बड़ा नंबर ले लेते हैं, जैसे यहाँ पे थर्टीन और फिफ्टीन ले लेते हैं, तो यहाँ पे थर्टीन ये हमारा प्राइम नंबर है, थर्टीन ही रहेगा। और फिफ्टीन का अगर हम प्राइम फैक्टराइजेशन करें तो ये क्या आएगा हमारा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इन दोनों में कोई भी नंबर कॉमन नहीं है, और जहाँ पे कोई नंबर कॉमन नहीं हो तो क्या होता है हमारा, वन होता है। तो यहाँ पे H C F of thirteen comma fifteen is equals to क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो यहाँ पे आंसर लिख लेंगे हम, H C F of two consecutive odd numbers, odd numbers is one. तो यहाँ पे दो कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स का एच सी एफ जो है वो वन आता है। क्वेश्चन समाप्त। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।